केंद्रीय सूचना आयोग ने मस्जिदों के इमामों को वेतन देने संबंधी सुप्रीम कोर्ट के उन्नीस सौ तिरानवे के आदेश को संविधान का उल्लंघन बताया है। आयोग ने इसे गलत उदाहरण तय करने वाला फैसला बताते हुए कहा कि इसके कारण अनावश्यक राजनीतिक रसाकसी और सामाजिक असमंजस्य की स्थिति पैदा हो रही है। सूचना आयुक्त उदय माहुरकर ने कहा है कि टैक्स देने वालों के पैसों का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और किसी एक धर्म को बढ़ावा देने के लिए इसका इस्तेमाल हो रहा है। माहुरकर ने अपने आदेश की एक कॉपी केंद्रीय कानून मंत्री को भेजने का निर्देश दिया ताकि संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक का सही अर्थों में पालन करना सुनिश्चित हो सके। सूचना आयुक्त ने इस आदेश में केंद्र और राज्यों से सरकारी धन के मामले में सभी धर्मों संप्रदायों के पुरोहितों से एक जैसा बर्ताव करने के लिए कहा है। उन्होंने धार्मिक मान्यता के अन्य मामलों में भी यह फैसला लागू करने के लिए कहा है। माहुरकर दिल्ली सरकार व दिल्ली वक्फ बोर्ड से इमामों को भुगतान किए गए वेतन की विस्तृत जानकारी वाले आवेदन पर सुनवाई कर रहे थे। एक और तथ्य है जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। इमामों को अठारह हजार रुपए और पुजारियों को महज दो हजार रुपए वेतन के रूप में दिए जा रहे हैं। सूचना आयुक्त माहुरकर ने कहा कि दिल्ली वक्फ बोर्ड को दिल्ली सरकार से लगभग बासठ करोड़ रुपए का वार्षिक अनुदान मिलता है, जबकि स्वतंत्र स्रोतों से इसकी कुल मासिक आय लगभग तीस लाख रुपए ही है। दिल्ली में वक्फ मस्जिदों के इमामों को अठारह हजार रुपए मासिक मानदेय दिया जाता है। आरटीआई में ये भी खुलासा हुआ कि ये जो वेतन इमामों को दिया जा रहा है ये टैक्स के पैसों से दिया जा रहा है। इसके उलट हिंदू मंदिर के पुजारियों को महज दो हजार रुपए मिलते हैं। सूचना आयुक्त ने अपने फैसले में कहा कि केवल मस्जिदों में इमामों व अन्य लोगों को वेतन देना हिंदू संप्रदाय व अन्य गैर मुस्लिम अल्पसंख्यक धर्मों के सदस्यों के साथ विश्वासघात करने जैसा है। सूचना आयुक्त माहुरकर ने अपने आदेश में कहा कि तेरह मई उन्नीस सौ तिरानवे को सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने मस्जिदों के इमाम को सरकारी खजाने से वित्तीय लाभ पहुंचाने की राह खोल दी थी। आयोग ने माना है कि शीर्ष अदालत का यह फैसला संविधान के अनुच्छेद सत्ताईस का सीधा सीधा उल्लंघन है। तो साथियों, आपका इस बारे में क्या कहना है आप मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय भारत।